हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे भारत की पहली बुलेट ट्रेन यानी कि Mumbai Ahmedabad high speed rail corridor के बारे में। अगर प्रोजेक्ट ओवरव्यू की बात करें तो ये बुलेट ट्रेन महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई और गुजरात के अहमदाबाद ये दो मेट्रोस को कनेक्ट करेगी। इसकी कुल लंबाई होगी 508.09 किलोमीटर। 508 किलोमीटर में से मेजर पोर्शन यानी 349 किलोमीटर होगा गुजरात में, 154.7 किलोमीटर होगा महाराष्ट्र में, 4.3 किलोमीटर होगा union territory Dadra and Nagar Haveli. इसमें कुल स्टेशन होंगे 12, जिसमें से 8 होंगे गुजरात में और 4 होंगे महाराष्ट्र में। ये 12 स्टेशन होंगे मुंबई, ठाणे, विरार, बोईसर, वापी, बिलीमोरा, सूरत, भरूच, वडोदरा, आनंद, अहमदाबाद और साबरमती। टोटल 508 किलोमीटर में से 90 परसेंट यानी मेजर पोर्शन बनेगा वायाडक्ट से, जिसकी लेंथ होगी 460 किलोमीटर्स। इसमें 25.87 किलोमीटर के टनल्स होंगे। इसमें से सबसे लंबा टनल होगा 21 किलोमीटर और इस 21 किलोमीटर लंबे टनल में से 7 किलोमीटर का पोर्शन होगा अंडर सी टनल, जो कि भारत का सबसे पहला अंडर सी टनल होगा। 12.9 परसेंट एम्बार्कमेंट कटफिल सेक्शन से होगा और रेस्ट जो 9.22 किलोमीटर के ब्रिजेस होंगे। सबसे लंबा ब्रिज होगा 1.95 किलोमीटर, जो कि वैतरना रिवर के ऊपर होगा। बुलेट ट्रेन के स्पीड की अगर बात करें तो डिज़ाइन स्पीड होगा 350 किलोमीटर पर आवर और ऑपरेटिंग स्पीड होगा 320 kilometre per hour. Travel time की अगर बात करें तो अभी फ़िलहाल फास्टेस्ट ट्रेन के लिए एट आवर्स लगता है ट्रैवल करने के लिए मुंबई टू अहमदाबाद, लेकिन बुलेट ट्रेन के बाद लिमिटेड स्टॉपेज के साथ टू आवर्स और सेवन मिनट्स लगेंगे और पूरे स्टॉप्स में टू आवर्स फिफ्टी एट मिनट्स लगेंगे। इस प्रोजेक्ट के टोटल कॉस्ट की अगर बात करेंगे तो इसको बनाने में लगेंगे एक लाख आठ हज़ार करोड़, जिसमें से 81 परसेंट फंडिंग जो कि होता है 88,000 करोड़, वो फंडिंग करेगा Japan International Cooperation Agency JICA on favourable terms. सन 2016 में National High Speed Rail Corporation Limited की स्थापना की गई, जिसका काम होगा कंस्ट्रक्शन, मेंटेनेंस और management of high speed rail corridor. ये एक स्पेशल पर्पस व्हीकल की तरह काम करेगा, जिसमें भागीदारी होगी Government of India through Indian Railways, Government of Gujarat और गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र की। Japan International Consultant Consortium JICC को इस प्रोजेक्ट के लिए जनरल कंसल्टेंट करके अपॉइंट किया गया है। इस प्रोजेक्ट के सर्वे का काम करने के लिए भारत में पहली बार किसी भी रेल प्रोजेक्ट के लिए पहली बार एरियल लाइडार यानी कि लाइट डिटेक्शन एंड रेंजिंग का इस्तेमाल किया गया है। इसमें हाई एक्यूरेसी के साथ तीन महीने में सर्वे का काम पूरा हो गया और अप्रैल 2017 में कंसल्टेंट्स को रिपोर्ट दी गई।
इस प्रोजेक्ट को 27 फंक्शनल पैकेजेस में डिवाइड किया गया है। इस प्रोजेक्ट में सबसे बड़ा कॉन्ट्रैक्ट सी फोर मिला है एल को, लार्सन एंड टुब्रो को। इसकी कीमत है पच्चीस हज़ार करोड़। आज तक के किसी भी सिंगल कंपनी को मिलने वाला ये सबसे बड़ा कॉन्ट्रैक्ट होगा। इस प्रोजेक्ट में high speed rail training institute की स्थापना गुजरात के वडोदरा में की गई है। इस ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट से current project Mumbai Ahmedabad high speed rail, साथ ही आने वाले सभी हाई स्पीड रेल प्रोजेक्ट्स में सभी एम्प्लॉयज़ को ट्रेनिंग दिया जाएगा। National high speed rail corporation Bharat का पहला बड़ा 13.2 metre wide single tube tunnel बनाएगा, जिसकी कुल लंबाई होगी 21 किलोमीटर। थाने क्रीक के पास इसमें से फ्लेमिंगो सेंचुरी और मैंग्रोव्स को बचाने के लिए 7 किलोमीटर अंडर सी टनल बनाया जाएगा। ये भारत का पहला अंडर सी टनल होगा। लैंड एक्विजिशन की बात करें तो एज ऑन डेट गुजरात में 95 परसेंट लैंड एक्विजिशन का काम पूरा हो गया है, लेकिन महाराष्ट्र में केवल 24 परसेंट लैंड एक्विजिशन हुआ है। इसके चलते बुलेट ट्रेन में देरी हो रही है। साथ ही में कोविड सिचुएशन में एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट की डेडलाइन दिसंबर 23 से दिसंबर 28 की गई है। अब हम बुलेट ट्रेन कैसी होगी इसके बारे में बात करते हैं। ये हाई स्पीड रेल बनाने के लिए जापान के शिंकनसेन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है। इसमें कुल 24 सेट्स ऑर्डर किए जाएंगे जापान से, जिसमें से आखिरी के छः सेट्स टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र के तहत मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के अंतर्गत भारत में बनाए जाएंगे। इसका डिज़ाइन एरोडायनामिक होगा। Long nose car body model use किया जाएगा, जिससे एयर ड्रैग कम होगा। इसके लिए स्टैंडर्ड गेज ट्रैक्स लगेंगे। कोच की बनावट इस प्रकार होगी कि अंदर का नॉइस 70 डेसिबल से भी कम होगा। इस बुलेट ट्रेन में दिव्यांगजन, महिला तथा सीनियर सिटीजन पैसेंजर के हिसाब से कुछ डेवलपमेंट्स होंगी, जैसे दिव्यांग यात्री के लिए अनुकूल शौचालय, ब्रेल टेक्सटाइल फ्लोरिंग, रैम्प्स इत्यादि का इस्तेमाल होगा। इस बुलेट ट्रेन में पैसेंजर के सेफ्टी और कंफर्ट के लिए मल्टीपल फैसिलिटीज़ होंगी। इसमें मल्टीपर्पज़ रूम्स होंगे, जिसका इस्तेमाल फीडिंग मदर और सिक पर्सन को होगा। इसमें फोल्डिंग बेड्स भी होंगे और साथ ही में बैगेज रैक्स भी होंगे, ताकि कस पैसेंजर्स को कंफर्ट होगा ड्यूरिंग ट्रैवलिंग। इस बुलेट ट्रेन में शुरुआत में 10 कोचेस होंगे, जिस जिसकी संख्या आगे जाके 16 तक हो सकती है। एक समय में 750 पैसेंजर्स को ये अकोमोडेट कर सकती है। इसमें डेली 35 ट्रिप्स होंगी ईच वे में, यानी टोटल 70 ट्रिप्स होंगी। फेयर्स की अगर बात करें तो एंड टू एंड ट्रैवल के लिए लग सकते हैं तीन हज़ार रुपये और कम से कम टिकट होगा किसी भी स्टेशन के बीच टू हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़। तो ये वीडियो के बारे में आपका क्या ख्याल है, आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.